बिस्मिल्लायरह्मान रहीम, असलामु अलेकुम दोस्तों, पिशले लेक्चर में हमने आपके बुक का चैप्टर नंबर 9, स्प्रेडशीट्स का ओवर्वियू देखा था, जिसमें हमने इस चैप्टर में हम जिन जिन टॉपिक्स को कवर करेंगे, इसकी रितेज आपको प्र करने जा रहे हैं, और आज की लेक्चर में हम जानेंगे कि स्प्रेडशीट्स होती हैं, और अब तक के तमाम स्प्रेडशीट्स के सॉफ्वियूर्स में जो जो बेसिक फीचर यूज हुए हैं, उनकी रिटेर्स आपको प्रोवाइड करेंगे, तो आईए, फिर स्टार्ट करते हैं, स्प्रेडशीट, दोस्तों, अ स्प्रेडशीट इस आज सॉफ्वियर टूल पर एंटरिंग, मैनिपूलेटिंग, कैल्कुलेटिंग एन अनलाइजिंग डेटा इन अ टेबलर फॉर्म, यानि स्प्रेडशीट क्या है, कोई भी ऐसा सॉफ्वियर जिसमें आप डे इस डेटा पर आप कोई अनलेसिस कर सकें, यानि कैल्कुलेशन कर सकें, तो जो भी सॉफ्वियर आपको इस तरहा की फॉर्क्शनलिटी प्रोवाइड करता है, जिसमें आप डेटा को रॉस एंड कॉलम्स में इंजर्ट कर सकते हैं, ताकि ये तमाम काम उसके उपर परफॉ करते हैं, ताकि आप इस डेटा पर कैल्कुलेशन कर सकें, और आम तोर पर कैल्कुलेशन नंबर पर की जाती है, तो इससे हमें ये पता लगा, कि the spreadsheet, the specialty of spreadsheet is working with numbers, यानि इस प्रेटशीट में जो में डेटा होता है, वो होते हैं numbers, आप numbers को इस प्रेटशीट में इंजर्ट कर सकते हैं, ताकि उस पर calculations perform कर सकें, इसके इलावा आप textual data भी उसके अंदर डाल सकते हैं, जैसे के labels वागारा भी आप spreadsheet में इंजर्ट कर सकते हैं, लेकिन खास दोर से spreadsheet numbers पर काम किया जाने वारा software है, इस तरह word processor में हमारा तमाम focus text पर था, यहां हमारा तमाम focus numbers पर होगा, इस इसकी definition में एक और word यूज हुआ है, analysis का, तो analysis के मानी होते हैं, महासबा करना, यानि जो भी data in the form of numbers आप spreadsheet में डालेंगे, आप उस data को analyze कर सकते हैं, for example, आपने आपकी एक company है, और उस company का daily profit जो भी उस company को earn होता है, वो उसका रोज का जो मुनाफ़ा है, वो spreadsheet के अंदर insert करता है, ताके वो spreadsheet के जरिए, उस enter किये गए data को, उस enter किये गए profit को analyze कर सके, और एक महीने बाद जब वो अपना वो तमाम data दिखेगा, तो उससे उसको ये पता लग जाएगा, कि उसने एक महीने में कितना उसको उसकी company में मुनाफ़ा हुआ है, यानि वो उस enter किये गए data को analyze कर सकता है, इसके इलाफा, spreadsheet आपके insert किये गए data को graphics और charts की शकल में भी दिखाती है, for example, आपकी company को जो है, वो कितना मुनाफ़ा हुआ है, तो वो आपको इस तरह आप जब वो मुनाफ़ा spreadsheet के अंदर डालेंगे, और उसका chart देखना चाहेंगे, इसका graph देखना चाहेंगे, त through देख सकते हैं, जो कि एक बहतरीन तरीका है, data को analyze करने का, और यहां last word यूज हुआ है, manipulating का, यानि आप data को enter भी कर सकते हैं, उस data पर calculations भी कर सकते हैं, उसको analyze भी कर सकते हैं, और साथ के साथ data को manipulate भी कर सकते हैं, जैसे कि किसी भी cell में पढ़े data को cut, copy, paste, align, इस तरह के options भ पर perform कर सकते हैं, जो कहलाता है data manipulation, और यह काम, यह तमाम काम आप जिस भी शीट पर perform करेंगे, वो शीट कहलाएगी spreadsheet, और फ्रेंस कोई भी ऐसा software, जो आपको इस तरह की spreadsheet provide करता है, इस तरह की spreadsheet पर काम करने की सलायर provide करता है, वो software कहलाता है, spreadsheet software, दोस्तों, तमाम spreadsheet के software के rows and columns, second है formulas, third है functions, fourth है commands, fifth है text manipulations and print, तो आईए, इनको बारी-बारी details में पढ़ते हैं, grid of rows and columns, दोस्तों, जैसे के मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ के spreadsheet एक इस तरह की sheet होती है, जो के rows and columns पर मुश्चमिल होती है, और यह देखिए, a spreadsheet consists of rows and columns of cell, यानि spreadsheet को rows and columns में इसी निए break किया जाता है, ताकि वो cell बन सके, और cell क्या है, a cell is simply at the, is simply the small box, at the intersection of rows and columns, यानि जब यह rows and columns की line आपस में तकराती है, intersect होती है, तो यह इस तरह का cell बनाती है, यानि अगर आप यह देखें, यह एक column है, और यह है row, जब इस C column की, इस C column की यह line और इस row की यह line आपस में intersect होगी, इस जगह पर, तो यहाँ पर आपको यह एक box नुमा, एक छोटा सा box नजर आ रहा है, जो कहलाता है cell, और friends यह देखिए, each cell in a spreadsheet is identified by its own unique cell address, दोस्तों अगर आप इस तस्वीर में यह देखें, तो आपको बहुत सारे cells देख र लिए हर एक cell को एक unique cell address assign किया जाता है, जो कि बताता है कि वो cell इस spreadsheet में कहां रखा हुआ है, और friends आपने सोच रहे होंगे, कि यह address किस तरह assign किया जाता है, तो the spreadsheet program donates columns with letters and draws with numbers, यानि spreadsheet में जो columns होते हैं, उनमें हर एक column को एक alphabet assign किया जाता है, जैसे यहाँ देखें, column 1 को नाम नाम दिया गया है, alphabet A का, column B को नाम दिया गया है, alphabet B का, इसे तरह तरह में columns को A to Z तक नाम दिये जाते हैं, यानि A to Z तक के alphabet assign किया जाते हैं, और तमाम ROMS को Numbers assign किया जाते हैं, जैसे अगर आप यहाँ पर देखें, तो यहां пров 1 का नाम है 1, пров 2 का नाम है 2, और इस तरीके से जैसे जैसे रॉस आगे वड़ती जाएंगी तो उन्हें तमाम नंबरिंग असाइंग की जाएगी और फ्रेंट्स यहां आपको इस तस्वीर में कुछ सब्सक्राइब करेंगे और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर याद रखिए तमाम डेटा आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हर एक cell का एक address होता है तो वह address कैसे assign किया जाता है तो friends वह assign किया जाता है rows and columns के जरीर for example अगर आप यहां इस तस्वीर में देखें तो इस cell का address है B7 यानि जिस column और row के intersect होने पर यह cell बना है उसी column और row के name से उसी column और row के name से इसको address assign किया जाएगा इसी तरीके से अगर इसके बराबर में जो cell है उसका address आप देखे तो वो है c7 जो के column c और row 7 के आपस में तकराने से intersect होने से ये column बना है तो friends यहाँ आपको एक बात मैं बताती चलूँ कि यहाँ पर जब भी आप किसी भी cell को address assign करते हैं तो पहले column name आता है उसके बाद row name आता है जैसे यहाँ b7 था तो b यहाँ पर column है और 7 row है और से तरीके से c7 में यहाँ पर c column है और row 7 है विच मीन्स कि address assign करते वे पहले हमेशा column name आएगा और बाद में आएगा row name तो दोस्तों आएए इसकी कुछ और practice कर लेते हैं अगर आप इस तस्वीर में इस cell का address देखें तो बताएं इस cell का address क्या होगा यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ कि यह जो है यह c column के c column और fourth row यानि fourth row और c column के जरीए यह एक cell बन रह देखें पहले आएगा column name उसके बाद आएगा row name तो c4 इसका address होगा इस तरीके से अगर हम इस cell की बात करें तो आप बताएं कि इसका address क्या होगा इसका address होगा पहले आएगा column name which is a उसके बाद आएगा row name which is one तो इसका address होगा एवन तो दोस्तों इस तरीके से तमाम cells को addresses assign क बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इसमें के अंदर मौजूद डेटा पर आपको जो भी वर्किंग करनी होती है वह आप उस सेल के एड्रेस के भी हाफ पर करते हैं कैसे यह आपको आगे दितेर में बताएंगे तो फिर्स यह फीचर यानि यह रॉस और कॉलंस का फीच स्प्रैक्चित में आप ज़्याद्धतर तमाँ वर्किंग नंबर्स पर करते हैं कैसे उन नंबर्स पर कैल्कूलेशन परता करती हैं मान लें आपने स्प्रैक्च भीमें इंसर्ट कर दिय कि उन्हें इन cells में पढ़े हुए numbers के साथ करना क्या है तो दोस्तों यह formula क्या है formula is an expression that instructs the spreadsheet program to perform calculation and manipulation on the contents of cells यानि कोई भी expression जिसके ज़रिये अब cells में मौझूद data पर कोई भी mathematical calculation या फिर manipulation perform करवा रहे हैं तो वो expression कहलाएगी formula for example यहाँ cell A1 में पढ़ा है एक number which is 10 और cell A2 में पढ़ा है दूसरा number which is 100 अब अगर आपको इन दोरों numbers को आपस में sum करवाना है जमा करवाना है और जमा करवाने के बाद result cell A3 में store करवाना है तो आप इसके लिए formula क्या बनाएंगे आप इसके लिए formula बनाएंगे A3 equals to A1 plus A2 यानि A1 cell में जो भी value है और A2 cell में जो भी value है उन्हें आपस में plus कर दे और result रग दे A3 में तो इस तरहाँ की expression कहलाती है formula और friends यहां आपको एक और चीज़ क्लियर हो गई होगी कि हमने यहां cell addresses पर काम किया है तो cell address बहुत important होता है क्योंकि अगर आपने गलत address लिए A2 के बजाए A3 लिए A5 लिए तो वह सकता है आपको result भी गलत face करना पड़े तो dear friends यह था formula का feature जो कि किसी भी spreadsheet के software को powerful बनाता है easy बनाता है simple बनाता है इसके बाद जो next feature है वो है functions दोस्तो functions क्या है functions are used to perform certain tasks यानि spreadsheets में अगर आपको कोई task perform करवाना है तो उसके लिए spreadsheet आपको कुछ ready weight functions प्रोवाइड करती है for example अभी हमने दो cells में पड़े हुए data को sum करवाया था इस तरह से एक formula लिखके अब अगर आपको इसका बना बनाया function मिल जाए तो इसमें आपको कितनी असानी हो जाएगी अभी आपने एक पूरी expression लिखी थी एक कुछ से formula बनाया था लेकिन spreadsheet आपको इसका बना बनाया sum का एक function प्रोवाइड करती है तो इस तरह आपको spreadsheet में कई तरह के function बिल जाएंगे जैसे के mathematical, logical, technometric, financials वगयरा जैनि हर तरह के ready-made functions आपको spreadsheet पोवाइड करता है जिसके जरिये आप अपने कामों को नहाया थी असानी के साथ perform करवा सकते हैं और दोस्तों यह function की definition देखिए a function is like a shortcut that allows you to do a complex operations without having to specify how the individual steps are done यानि function एक इस तरह का shortcut होता है जिसमें आपको पूरा formula type करने की जरूरत नहीं होती आप एक छोटे से word जो के function कहनाता है उसके जरिये बड़े से बड़ा complex operation perform करवा सकते हैं और यह functions आपको कौन प्रोवाइड करता है यह functions आपको प्रोवाइड करता है spreadsheet का software तो दोस्तों इसके बाद जो next feature है spreadsheet का quiet commands दोस्तों spreadsheet आपको कई तरह की commands प्रोवाइड करता है जो कि आप इसी individual cell पर apply कर सकते हैं जैसे rows के लिए अलग commands होती है columns के लिए अलग commands इसी तरीके से cells के लिए भी अलग commands होती हैं जैसे अगर column width को आपने change करना है तो उसके लिए कोई operation होगा वो operation जिसके जरिये column की width को आप change कर सकते हैं बढ़ा या घटा सकते हैं वो operation कहलाएगा commands इसी तरीके से किसी cell को आपने move करवाना है किसी row को आपने fill करना है तो इन तमाम कामों को करने के लिए spreadsheet का software आपको अलग-अलग commands provide कर feature है spreadsheet का text manipulation दोस्तों spreadsheet का एक बहुत अच्छा feature यह भी है कि आप इसमें numbers को तो insert करी सकते हैं साथ के साथ आप इसमें textual data को भी insert कर सकते हैं और insert करने के साथ-साथ आप उस text को manipulate भी कर सकते हैं text का size, font, alignment वगएरा change कर सकते हैं इसके इलावा text को cut कर सकते हैं paste, copy, move, delete वगएरा के options भी आप text पर apply कर सकते हैं यानि आप spreadsheet के software के through text manipulations भी करवा सकते हैं इसके बाद जो last feature है जो के हर एक basic spreadsheet का software भी आपको provide करता है वो है printing mechanism दोस्तों spreadsheet के जरिए आप से documents बना नहीं सकते हैं बलके उस document को print भी करवा सकते हैं उसकी hard copy भी हासिल कर सकते हैं तो ये भी एक feature है जो के spreadsheets आपको provide करती हैं तो dear friends ये कुछ basic features थे जो के आपको हर एक spreadsheet के software में जरूर मिलेंगे next lecture में हम आपको spreadsheet software के interface से familiar करवाएंगे अब तक के लिए अल्ला हाफिस दिल्ड़र गजस्ट में एक कर पानी हुआ ? भी हो और अब दाखे मिलें एक जब देस्न हो के लागा सेस्टता हैं